आज की वीडियो में हम सीखेंगे किस तरीके से हम एक partnership deed को ड्राफ्ट कर सकते हैं। Hey everyone, this is Gaurav, welcome to Granth Education. जब भी कोई डीड ड्राफ्ट करोगे स्टार्ट करो उसके नेम ग्लो से, देन बताओ उस दिन डे क्या है, डेट क्या है और प्लेस, फिर by and between. By and between के बाद आप पार्टीज़ को डिस्क्राइब करोगे कि इस डीड में कौन कौन सी पार्टीज़ इन्वॉल्व है। हमारे केस में दो पार्टीज़ इन्वॉल्व है, एक मिस्टर ए और एक मिस्टर सी। जो मिस्टर ए है उसको हम डीड के अंदर फर्स्ट पार्टी बोल रहे हैं और जो मिस्टर सी है उसको हम डीड के अंदर हम इसे सेकंड पार्टी बोल रहे हैं। फिर वेयर एज, वेयर एज से हम एक शॉर्ट समरी देंगे कि इस डीड को बनाने के पीछे हमारा क्या ऑब्जेक्टिव है। फर्स्ट हमने पैराग्राफ में हमने लिखा कि दोनों पार्टीज ने डिसाइड किया एक partnership फॉर्म बनाने का, जिससे वो एक बिजनेस करेंगे। नेचर ऑफ बिजनेस यहाँ मेंशन कर देंगे और जहाँ हमने बिजनेस करना है वो प्लेस यहाँ मेंशन कर देंगे। हम एग्रीमेंट में फर्स्ट पार्टी और सेकंड पार्टी दोनों को Partners बोलेंगे। और नेक्स्ट पैराग्राफ में हमने बताया कि ये दोनों पार्टी ने डिसाइड किया एक डीड यानी partnership deed को एग्जीक्यूट करने के लिए। फिर आएगा now this deed witnesses as follow, यानी हमारा टेस्टेटम क्लोज स्टार्ट होगा। अब हमारी जो भी term and condition, covenant and reservation, जो भी एक्सेप्शंस होंगी वो हम बताएंगे। फर्स्ट में हमने लिखा जो partnership फर्म हम जो बना रहे हैं उसका नेम क्या है और उसका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस यानी रजिस्टर्ड प्लेस ऑफ बिजनेस क्या है उसके बारे में। और जो ये फर्म बन रही है हमारी वो इंडियन partnership एक्ट यानी partnership एक्ट 1932 के अकॉर्डिंग गवर्न होएगी। और जो इस फर्म की ड्यूरेशन रहेगी वो 5 ईयर की रहेगी और जिसको वो रिन्यू कर सकते हैं दोनों पार्टीज़ की कंसेंट से। फिर फोर्थ पैराग्राफ में हमने लिखा कि ये जो डीड बन रही है उसमें कैपिटल जो लगेगा दोनों पार्टीज इक्वल इक्वल लगाएगी 10 लाख रुपीस। अगर इस partnership फर्म को चलाने में अगर और पैसा या और कैपिटल चाहिए होगा तो उसको इंट्रोड्यूस कर देगा इक्वल ही अमाउंट में दोनों Partners के द्वारा। फिर उसके बाद जो भी कॉस्ट आएगी इस फर्म को बनाने के लिए या इससे रिलेटेड कोई भी एक्सपेंस होएंगे वो किसके कौन बियर करेगा, वैसे बियर करेगा फर्म। अगर कोई भी ऐसा एक्सपेंस, कोई कॉस्ट जो बियर कोई भी पार्टीज कर देती है तो उसको रिम्बर्स कर दिया जाएगा एट एक्चुअल, यानी जितनी अमाउंट उसने पे करी होगी उतना ही उसको वापस दे दिया जाएगा। और सिक्स पैराग्राफ में हमने ये लिखा कि दोनों पार्टीज यानी दोनों पार्टनर को इक्वल कंट्रीब्यूशन मिलेगा नेट प्रॉफिट का, इक्वल रेशियो में उनमें डिवाइड होगा। इसके साथ साथ जो लॉसेज होंगे वो भी इक्वल रेशियो में ही बियर किए जाएंगे। न्यू पार्टनर इंट्रोड्यूस करना चाहते हैं हम अपनी फर्म के अंदर तो दोनों पार्टीज़ की कंसेंट के से ही उस न्यू पार्टनर को हम या इंट्रोड्यूस कर सकते हैं अपनी फर्म के अंदर। अगर कोई डिफ़ॉल्ट करता है कोई भी, तो डिफ़ॉल्टिंग पार्टी दूसरी पार्टी को कंपनसेट करेगी उस, उसकी वजह से जो लॉसेज हुए होंगे। और नाइन्थ पॉइंट में हमने ये लिख दिया कि ये अगर कोई डिस्प्यूट अराइज हो गया इस एग्रीमेंट में तो वो रेफ़र किया जाएगा आर्बिट्रेटर के पास, और जो भी उसका डिसीजन होगा यानी उसका अवार्ड होगा वो फाइनल होगा और बाइंडिंग होगा दोनों पार्टीज़ या दोनों Partners के ऊपर। फिर in witness whereof the parties, दोनों पार्टीज ने साइन कर दिया, किस डे को करें, जो डे हमने ऊपर और डेट जो मेंशन करी है, जो ऊपर मेंशन करी उस दिन कर दिया। फिर इधर विटनेस के डिटेल्स वगैरह आ जाएगी और साइन हो जाएंगे, इधर फर्स्ट पार्टी और सेकंड पार्टी की साइन हो जाएंगे। Thank you.